Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल Jrtutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट geography का lecture video लेकर आ गया दोस्तों, जिसमें आज के दिन हम लोग पढ़ने वाले हैं हमारे नाइन्थ स्टैंडर्ड के लिए geography सब्जेक्ट का जो हमारा चैप्टर चल रहा था फ्रेंड, जिसका नाम है chapter number three exogenetic process part one. आज हम इस चैप्टर का लेक्चर नंबर थ्री आपके लिए लेकर आ गए हैं, जो कि अगेन एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट lecture video होने वाला है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो की अगर हम बात करें, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है, क्योंकि इसमें आज हम लोग बात करने वाले हैं वेदरिंग की, और वो भी कौन से वेदरिंग की, केमिकल वेदरिंग की। और आपको याद दिला दूं अगर कि लेक्चर नंबर टू हमने देखा था, उसमें हमने स्टार्ट किया था कि ये वेदरिंग होता क्या है, और वेदरिंग का जो पहला टाइप था मैकेनिकल वेदरिंग क्यों होता है, क्या क्या उसके पीछे फैक्टर्स होते हैं, ये सभी चीज हमने डिस्कस कर लिया था हमारे लेक्चर नंबर टू में। तो अगर आपने नहीं देखा है लेक्चर नंबर टू तो प्लीज जाके देख सकते हो, ठीक है। और आज का लेक्चर नंबर थ्री में हम बात करेंगे केमिकल वेदरिंग के बारे में, ये क्या होता है और कैसे होते हैं और क्या फैक्टर्स इसके अंदर भी आ जाते हैं, ठीक है। लेकिन इसके अलावा जो बाकी के सब्जेक्ट्स है, साइंस हो गया, मैथ्स हो गया, आपके इंग्लिश ग्रामर हो गया, हिस्ट्री, geography, पॉलिटिकल साइंस, ये जितने भी चीजें हैं वो आपको आपके प्लेलिस्ट में मिल जाएगी हमारे चैनल के अंदर। जैसे आप घुसोगे तो एक प्लेलिस्ट का सेक्शन होता है, उसमें आप देखोगे तो हर स्टैंडर्ड का हर चैप्टर हर सब्जेक्ट वाइज आपको देखने मिलेगा वीडियोस, तो वहां पे जाके देख सकते हो। जितना हो सके उतना जल्दी पढ़ लो, क्योंकि लास्ट में लोड नहीं होना चाहिए, इसके लिए जल्दी सब पढ़ के कंसेप्चुअल नॉलेज क्लियर करके बैठ जाओ, ठीक है दोस्तों। और साथ ही में अगर आपने हमें इंस्टा पे फॉलो नहीं किया तो जरूर से इंस्टा पे फॉलो कर लेना, और दो और चैनल है हमारे, जे आर टॉक्स और जे आर व्लॉग्स, उसको भी सब्सक्राइब कर देना, ठीक है दोस्तों। तो चलिए चलते हैं इस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर। ओके, देखो सबसे पहले आज हम लोग को क्या पढ़ना है, केमिकल वेदरिंग, उसका हम लोग हेडिंग डालेंगे, ठीक है। चलो केमिकल वेदरिंग, ठीक है। वेदरिंग का मतलब आपको बताया था मैंने, बहुत बार हमने डिस्कस किया कि वेदरिंग का मतलब ये होता है कि जो बड़े-बड़े चट्टान होते हैं, रॉक्स होते हैं, वो क्या हो जाते हैं, टूट टूट के धीरे-धीरे बिखर जाते हैं और छोटे-छोटे टुकड़े में कन्वर्ट हो जाते हैं। एंड फिर एक ऐसा टाइम आता है कि वो पूरा कन्वर्ट होकर किस में बन जाते हैं, सॉइल में कन्वर्ट हो जाते हैं। And that is the overall process we called as the weathering. लेकिन वेदरिंग भी अलग-अलग प्रोसेस से होते हैं, अलग-अलग तरीके से होते हैं। हमने देखा मैकेनिकल वेदरिंग कैसा हो रहा था, तो आज हम बात कर रहे हैं केमिकल वेदरिंग। तो केमिकल वेदरिंग नाम से पता चल जाएगा, यानी कि ये जो टाइप का वेदरिंग हो रहा होगा ये किसी केमिकल के वजह से हो रहा होगा। अब कौन सा केमिकल होगा, कोई हम लोग बाहर से केमिकल डाल रहे क्या? बिल्कुल नहीं। ये जो केमिकल है वो एक नेचर से आता है, यानी नेचुरल तरीके से बिल्डअप होता है। जैसे हमारे शरीर के अंदर भी बहुत सारे केमिकल है, हमारा पूरा शरीर, ह्यूमन बींग्स, एनिमल, प्लांट, हर कोई जीव जो होता है ये केमिकल से तो बना है ना दोस्तों। पर ये केमिकल क्या है, नेचुरल केमिकल है जो ऑटोमेटिकली नेचर से हमें मिले। तो सेम उसी प्रकार बहुत सारी ऐसी चीजें जो होती है जो नेचर से आती है, उसी में से एक प्रकार है केमिकल का। तो बेसिकली अगर मैं बात करूं यहां पे कि जो पानी होता है सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है हमें पूरे, हमारे पूरे लाइफ में सबसे इंपॉर्टेंट रोल जो है वो पानी का करता है। तो सेम इसी प्रकार वेदरिंग ऑफ रॉक्स जो होता है, खासकर केमिकल वेदरिंग के लिए पानी का एक बहुत ही बड़ा रोल है। तो बेसिकली क्या होता है कि जो रॉक होता है, चट्टान जो होते हैं, उसमें सिर्फ और सिर्फ पत्थर नहीं होते, उसके अलावा बहुत सारी ऐसी चीजें होती है जैसे कि मिनरल्स होते हैं, बहुत सारे सॉल्ट्स प्रेजेंट होते हैं। हमने ऑलरेडी आपसे डिस्कस किया है कि रॉक्स के अंदर जो बड़े-बड़े चट्टान जो होते हैं, रॉक्स जो होते हैं, उसके अंदर बहुत सारे क्या प्रेजेंट होते हैं, मिनरल्स प्रेजेंट होते हैं, सॉल्ट्स प्रेजेंट होते हैं, ऐसे बहुत सारी चीजें जो होती है वो प्रेजेंट होते हैं। ये हमने डिस्कस किया था कल के वीडियो में, हमने देखा था। और पानी जो क्या करता है, हमेशा एक यूनिवर्सल सॉल्वेंट की तरह काम करता है। हम सभी को पता है कि पानी एक ऐसा चीज है जिसमें हम लोग बहुत सारी चीज जब डालते हैं तो वो डिसॉल्व हो जाता है, घुल मिल जाता है उसके अंदर। तो वाटर जो होता है इसी रॉक्स के अंदर जब जाता है, अब पानी आएगा कैसे? बहुत सारे पानी जो है वो अलग-अलग तरीके से आ सकते हैं, पानी डायरेक्ट बारिश के थ्रू आ सकता है, किसी भी एक्सटर्नल तरीके से आ सकता है। तो जब पानी इन चट्टानों के ऊपर पड़ता है तो वो ये मिनरल्स और ये सॉल्ट्स जो प्रेजेंट होते हैं उसके अंदर, उसके अंदर जाके घुल मिल जाता है, यानी पानी उसके साथ डिसॉल्व हो जाता है और एक सॉल्वेंट की तरह काम करता है और पूरा एक तरीके से मिक्सचर जो है केमिकल रिएक्शन टाइप होने लगता है उसके अंदर। एंड जैसे ही सॉल्युबिलिटी उसके अंदर इंक्रीज हो जाती है, जो मैटर जो अंदर प्रेजेंट होता है वो धीरे धीरे उसके अंदर का क्या होने लगता है, घुलने लगता है, यानी डिसॉल्व होने लगता है। एंड जैसे ही वो डिसॉल्व होने लगता है तो ऑटोमेटिकली जो अंदर का पत्थर जो होता है, चट्टान जो होता है, जो अंदर का स्ट्रक्चर होता है वो थोड़ा सा नरम पड़ने लगेगा, लूज पड़ने लगेगा, या फिर एक तरीके से आप बोल सकते हो पिघलने लगेगा। पिघलना को यानी कि हम अगर एक अच्छा वर्ड बोले पिघलना को, तो यानी कि वो अंदर से खोखला होने लगता है, ठीक है। एंड जैसे ही वो ये सब होने लगता है तो धीरे धीरे चट्टान जो होती है वो क्रैक खा के धीरे धीरे वो क्या हो जाती है, टूटने लगती है। एंड इसी के वजह से वेदरिंग होता है, यानी कि केमिकल वेदरिंग होता है, ठीक है। तो थोड़ा सा और डिटेल में अगर देखेंगे तो बहुत सारे फैक्टर्स हो सकते हैं, जैसे बारिश की अगर मैं बात करूं, रेनफॉल हो सकता है, केमिकल वेदरिंग जो होता है ये इसी चीज के वजह से होता है। तो कभी कभी कुछ इलाके ऐसे होते हैं जहां पे हैवी रेनफॉल बहुत ज्यादा होता है, यानी बारिश जो होती है वो बहुत जोरों से होती है, लेकिन बारिश के वजह से पत्थर नहीं टूट रहा है, बारिश के वजह से जब पानी इन रॉक्स के अंदर, इन चट्टानों के अंदर जब पानी एंटर हो जाता है, जब उसके अंदर घुस जाता है, तो वो ये इस मिनरल्स के, इस सॉल्ट्स के क्या हो जाता है, घुल मिल के बाद, इसके अंदर घुलने मिलने के बाद वो एक रिएक्शंस करता है, एक तरीके से केमिकल रिएक्शन करता है। और वो रिएक्शन कैसा होगा ये सभी चीज मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला हूं, आप बस बने रहो। लेकिन यहाँ पे जब रिएक्शंस करता है तो कुछ रिएक्शन जब होता है अंदर ही अंदर, तो कुछ फॉर्मेशन होता है, कुछ केमिकल्स का फॉर्मेशन होता है। एंड वो जब केमिकल्स रहेंगे उस चट्टान के अंदर तो कहीं ना कहीं उस चीज को वो क्या करेंगे, खराब करेंगे, अंदर से खोखला करेंगे, ब्रेक डाउन करने की कोशिश करेंगे, जिस वजह से रॉक्स का वेदरिंग होना शुरू हो जाता है, वो केमिकल वेदरिंग कहलाता है। अब वो कैसे होता है तो उसके पीछे बहुत सारे प्रोसेस है। तो सबसे पहला जो प्रोसेस होता है दोस्तों, ये होता है दोस्तों कार्बोनेशन। नाम से थोड़ा बहुत आइडिया मिल जाएगा कार्बोनेशन क्या होता है, यानी कि केमिकल वेदरिंग के अंदर सबसे पहला जो प्रोसेस हम लोग पढ़ने जा रहे हैं वो है कार्बोनेशन। तो कार्बोनेशन नाम में ही है कार्बन, यानी कि कहीं ना कहीं कार्बन का, कार्बन डाइऑक्साइड का एक बहुत बड़ा रोल है। तो अगर मैं बात करूं, जब बारिश होती है, रेनफॉल जब होती है, तो वो क्या हो जाता है, चट्टानों के अंदर घुस जाता है। तो बेसिकली होता क्या है कि चट्टान के अंदर कभी-कभी ऐसा भी होता है कि कार्बन डाइऑक्साइड डिपॉजिट होता है, ठीक है। एंड जब ये वाटर जो होता है, ठीक है ना, जब ये वाटर जो होता है तो कार्बन डाइऑक्साइड जो हवा में है, जो पानी के साथ एंटर होता है, पानी और कार्बन डाइऑक्साइड का क्या होने लगता है, मिक्सचर होने लगता है। यानी कि इन शॉर्ट आपके पास सबसे पहले वाटर था और हवा से कहीं ना कहीं कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो आ रहा है, पानी के थ्रू आ रहा है, कहीं ना कहीं प्रेजेंट है अंदर। तो जब ये वाटर और ये कार्बन डाइऑक्साइड चट्टान के अंदर दोनों मिल जाते हैं, तब ये दोनों मिल जाएंगे तो दोनों के बीच में क्या हो जाएगा, एक केमिकल रिएक्शन हो जाएगा और एक नया प्रोडक्ट तैयार होगा जिसका नाम है H2CO3। और ये H2CO3 को ही बोला जाता है दोस्तों कार्बोनिक एसिड। क्या बोलते हैं इसको? कार्बोनिक एसिड बोलते हैं। और आप सभी को पता है कि एसिड का काम क्या है। एसिड एक ऐसा चीज है जिसके ऊपर भी डालो उसको वो तोड़ देगा, पिघला देगा या फिर लूज कर देगा। आता है समझ में? तो सेम यही यहां पे भी हो रहा है कि पानी जो बारिश के फॉर्म से पत्थरों के अंदर जा रहा है, चट्टानों के अंदर जा रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड हवा के माध्यम से या फिर इंटरनल माध्यम से वो अंदर जब जा रहा है तो क्या हो रहा है कि ये पानी और ये कार्बन डाइऑक्साइड दोनों अंदर रॉक्स के अंदर, पत्थरों के, चट्टानों के अंदर क्या हो जा रहे हैं, रिएक्शन कर रहे हैं। जैसे रिएक्शन करेंगे तो वो अंदर ही अंदर क्या बना रहे हैं, एसिड बना रहे हैं। और यही एसिड रिस्पॉन्सिबल है चट्टान को अंदर की तरफ से खोखला बनाने के लिए, अंदर से तरफ, अंदर की तरफ से तोड़ने के लिए। एंड धीरे धीरे ऐसा होता है वो पूरा का पूरा पत्थर को अंदर की तरफ से तोड़ देता है और वो पत्थर धीरे धीरे टूट टूट के नीचे नीचे गिरने लगते हैं एंड वो धीरे धीरे प्रोसेस के साथ साथ वेदरिंग उसका होता है एंड वो सॉइल वगैरह में कन्वर्ट हो जाते हैं। ठीक है, और साथ ही में एक और चीज अगर बताऊं कि जो लाइमस्टोन होते हैं ना, यानी कि जनरली ये जो रॉक्स जो होते हैं, जो चट्टानों की मैं बात करूँ, जो रॉक्स होते हैं ये जनरली पत्थर किससे बनते हैं, लाइमस्टोन से बनते हैं, आप सभी को पता है। ठीक है ना, चूना पत्थर बोलते हैं, आप सभी को पता होगा, चूना पत्थर हिंदी में बोलते हैं, दैट इज लाइमस्टोन. तो ये जितने भी चट्टाने होती है basically they are they consist of limestone. तो लाइमस्टोन जो होता है इस एसिड से बड़े आराम से डिसॉल्व हो जाता है, यानी कि अगर आप कार्बोनिक एसिड लाइमस्टोन के ऊपर डालोगे तो वो पिघल के पानी हो जाएगा, यानी कि एक तरीके से इतना भी नहीं बोल सकता कि पिघल के पानी हो जाएगा, लेकिन उसका ब्रेकडाउन होने लगता है, वेदरिंग होने लगता है, डिसॉल्व हो जाता है। तो इन शॉर्ट कार्बोनिक एसिड की वजह से ही ये इसका ब्रेकडाउन होता है और वेदरिंग हो पाता है। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आ रहा होगा। एंड इसी का अगर मैं सॉल्यूशन पॉइंट ऑफ व्यू बात करूं, ठीक है ना, अगर मैं इसी के सॉल्यूशन पॉइंट ऑफ व्यू अगर मैं बात करूं, अगर आप देखोगे यहां पे, ठीक है, तो हम लोग को एक चीज पता है कि जो लाइमस्टोन होता है वो इजीली यहां पे फॉर्म होता है, लेकिन लाइमस्टोन जो है वो रॉक्स के अंदर था कैसे? लाइमस्टोन, कार्बोनिक एसिड लाइमस्टोन को डिसॉल्व कर देगा, ये हम लोग एग्री करते हैं, लेकिन ये जो लाइमस्टोन है वो चट्टानों के अंदर था कैसे? तो बेसिकली अगर मैं बात करूं, कुछ मिनरल्स जो होते हैं रॉक्स के अंदर, चट्टानों के अंदर पहले से डिपॉजिट होते हैं। तो जब वो रॉक्स के अंदर पहले से डिपॉजिट होते हैं तो लाइमस्टोन जो है इसी केमिकल प्रेसिपिटेशन की वजह से फॉर्म होने लगता है, यानी कि कहीं ना कहीं चट्टान के अंदर ही लाइमस्टोन का फॉर्मेशन होने लगता है। और ये पानी और कुछ अल्कलीज, अल्कलीज यानी कि एक तरीके से बोल सकते हो सॉल्ट्स हो गया, ठीक है ना, बेसेस जिसको बोलते हैं, तो उस प्रकार का रिएक्शन वो करता है और अंदर ही अंदर फॉर्मेशन करता है। और एग्जांपल के तौर पे अगर मैं बात करूं यहाँ पे, जैसे कि वाडगांव दरिया जो कि अहमदनगर डिस्ट्रिक्ट में आता है, तो आप लोग में से बहुत सारे लोग होंगे जो अहमदनगर से बिलोंग करते हैं, तो आप लोग मुझे प्लीज कॉमेंट करके बताना। तो एक वाडगांव करके दरिया है, दरिया आपको पता है ना, दरिया, तो वाडगांव दरिया है अहमदनगर डिस्ट्रिक्ट में। तो लाइमस्टोन जो है वहां पे प्रेसिपिटेट केमिकली होता है, यानी कि वो एक केमिकल वेदरिंग के लिए अगेन चला जाता है और धीरे धीरे जो चट्टान होती है वो धीरे धीरे टूट टूट के बिखरती है, उनका केमिकल वेदरिंग जो होने लगता है। और इसीलिए ये सॉल्यूशन के वजह से जो अल्कली होते हैं रॉक्स के अंदर डिसॉल्व होने लगता है, यानी कि जो भी प्रेजेंट होता है उसके अंदर वो धीरे धीरे डिसॉल्व हो जाता है। और इसीलिए जो बड़े बड़े चट्टान होते हैं वो क्या बन जाते हैं, ब्रिटल बन जाते हैं, यानी कि एकदम नरम पड़ जाते हैं। ब्रिटल मतलब एकदम नरम हो जाना कि अगर कोई उसके ऊपर जोर से पत्थर फेंक दे या फिर अपने आप धीरे धीरे वो क्या हो जाएगा, टूट टूट के बिखरने लगता है, उसको ब्रिटलनेस बोलते हैं। जैसे कांच होती है, कांच को थोड़ा सा भी अगर किसी चीज से मार दो कैसे टूट के बिखर जाती है, उसी प्रकार ये चट्टान इतनी नरम पड़ जाती है अंदर से कि अगर कोई भी एक्सटर्नल फोर्स या फिर प्रेशर लग जाता है तो वो पूरा टूट टूट के बिखर जाता है। और यही सब चीज होता है किसके अंदर, कार्बोनेशन के वजह से। कार्बोनेशन के वजह से ये टाइप का वेदरिंग यानी केमिकल वेदरिंग जो है वो हो पाता है। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको समझ में आ गया होगा। बहुत ही सिंपल सा एंड साधारण सा प्रोसेस है जो आपको समझ में आ गया केमिकल का। बस कुछ चीजें आपको याद रखनी है, केमिकल्स के नाम और वो क्यों होता है, लाइमस्टोन कैसा होता है, ये सभी चीज आपको याद रखना है। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं पहला टॉपिक आज का हमारा आपको समझ में आ गया होगा, जो कि था केमिकल वेदरिंग के अंदर कार्बोनेशन। लेकिन ये जो केमिकल वेदरिंग है ये सिर्फ कार्बोनेशन की वजह से नहीं होता है, एक और रीजन है। कार्बोनेशन की वजह से तो होता ही है, लेकिन एक और प्रोसेस है जिसको हम लोग बोलते हैं ऑक्सीडेशन, यानी ऑक्सीजन का कुछ तो लेना देना है यहाँ पे। तो वो ऑक्सीडेशन की वजह से कैसे होता है ये भी आज के इस लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे, फिर हम लोग स्टॉप करेंगे, ठीक है। फिर बाकी का जो बचा है उसको लास्ट लेक्चर में यानी कि अगले लेक्चर में कंटिन्यू कर लेंगे एंड फिर चैप्टर को खत्म करेंगे, ठीक है। क्योंकि हम चाहते हैं आपको छोटे से छोटे वीडियोस देने के लिए, ताकि आप ज्यादा से ज्यादा हमारे जो वीडियोस है उसका फायदा उठा पाए, ठीक है दोस्तों। तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये चीज पसंद आ रहा होगा, ठीक है। अभी मैं बात करता हूं सेकंड प्रोसेस जिसका नाम है ऑक्सीडेशन, ठीक है। इसको थोड़ा सा हम लोग हेडिंग डाल देंगे सबसे पहले, ठीक है, सेकंड वन ना, हाँ, ऑक्सीडेशन, ठीक है। अब देखते हैं ऑक्सीडेशन क्या होता है। तो ऑक्सीडेशन की अगर हम बात करें तो नाम से थोड़ा बहुत आइडिया मिल जाता है, कार्बोनेशन था इसका मतलब कार्बन का कहीं ना कहीं लेना देना था। सेम इसी प्रकार ऑक्सीडेशन के अंदर भी ऑक्सीजन का कुछ ना कुछ लेना देना है। तो यहाँ पे रॉक्स जो होता है ना, चट्टान जो होते हैं उसके अंदर कहीं ना कहीं क्या प्रेजेंट होता है, आयरन भी प्रेजेंट होता है। आप सभी को पता है पत्थरों के अंदर, चट्टान के अंदर आयरन। अब आयरन में ऐसा लोखंड नहीं बोलूंगा, आयरन एक कॉन्स्टिट्यूएंट होता है, जैसे हमारे शरीर के अंदर भी आयरन प्रेजेंट है, करेक्ट, आप सभी जानते हैं खून के अंदर आयरन होता है। तो सेम उसी प्रकार रॉक्स के अंदर भी एक आयरन एक कॉन्स्टिट्यूएंट के तौर पे प्रेजेंट होता है, ये सभी जानते हैं। तो जैसे ही बरसात होती है, जब रेनफॉल होता है, तो आयरन के साथ क्या हो जाता है, वाटर जो है मिक्स हो जाता है। ऑब्वियसली जैसे हमने कार्बन का देखा कि पानी मिक्स हो गया तो कार्बोनिक एसिड बन गया, उसी प्रकार यहां पे जो आयरन प्रेजेंट होता है चट्टानों में, जब ये पानी के साथ मिक्स हो जाएगा तो वो क्या बना देगा दोस्तों, एक एक तरीके से अब मैं बोलूं पानी के अंदर दो फैक्टर हो सकते हैं। अब वो डायरेक्टली पानी से भी मिक्स हो सकता है। अब एक और फैक्टर हो सकता है यहाँ पे जो मैं आपको बताना चाहूंगा, आयरन के साथ साथ वो डायरेक्टली ऑक्सीजन से भी रिएक्ट करता है, जो ऑक्सीजन हवा में प्रेजेंट है। तो पानी में भी ऑक्सीजन प्रेजेंट होता है। आप बोलोगे सर पानी में ऑक्सीजन कैसे प्रेजेंट रहता है, पानी का नाम क्या है, H two O, oxygen present है ना, तो कहीं ना कहीं आयरन ये ऑक्सीजन के साथ डायरेक्टली रिएक्ट कर सकता है और क्या बनाता है दोस्तों, आयरन ऑक्साइड बनाता है, ठीक है। तो पानी के साथ भी जब आयरन रिएक्ट करेगा तो आयरन ऑक्साइड बनाएगा, या फिर आयरन डायरेक्टली हवा के साथ यानी ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करेगा तो भी वो सेम ही बनाएगा, आयरन ऑक्साइड ही बनाएगा। एंड आयरन ऑक्साइड को हम लोग नॉर्मल तौर पे सिंपल लैंग्वेज में बोलते हैं दोस्तों रस्ट। रस्ट का हिंदी मतलब होता है जंग लगना। आपको पता है ना लोखंड में जंग लग जाती है। आप कभी भी देखो बारिश में जब कोई भी लोहा या फिर लोखंड का कोई भी सामान जब बारिश के कांटेक्ट में आता है, हवा के कांटेक्ट में आता है, तो उसके अंदर एक रेड कलर का पाउडर पाउडर जैसा ऊपर लग जाता है, तो उसी को हम लोग बोलते हैं जंग लगना। और सभी जानते हैं दोस्तों कि जब भी किसी आयरन पार्टिकल के अंदर जंग लगता है तो वो चीज कमजोर हो जाती है। आपने देखा है ना बड़े बड़े ब्रिज होते हैं, तो कभी कभी देखा होगा कि कुछ एक्सीडेंट हो जाता है, ब्रिज अपने आप कोलैप्स कर जाते हैं, गिर जाते हैं। ब्रिज कैसे गिरते हैं, क्यों? क्योंकि कंटिन्यूअसली जब उसके ऊपर ऑक्सीजन और पानी के कॉन्टैक्ट जब आते रहते हैं, खासकर जब नदी या फिर किसी समुद्र के ऊपर से जब ब्रिज बनता है, तो जब वो बहुत पुराने हो जाते हैं, पचास सौ साल पुराने हो जाते हैं, तो वो जो आयरन होता है ना, वो जंग लग लग के आयरन रस्ट के वजह से क्या पड़ जाता है, कमजोर पड़ जाता है। एंड कमजोर पड़ेगा तो ब्रिटल हो जाएगा, यानी तो आराम से वो टूट के बिखर सकता है, पाउडर जैसा बन सकता है। सेम उसी प्रकार होता है चट्टानों के अंदर, रॉक्स के अंदर। तो क्या होता है उसके अंदर जो रॉक्स होते हैं, जैसे मैंने बोला कि उसके अंदर भी आयरन प्रेजेंट होता है, तो आयरन या तो डायरेक्टली ऑक्सीजन के कांटेक्ट में आ रहा है या फिर वो पानी की वजह से कांटेक्ट में आ रहा है। एंड जैसे ही वो कांटेक्ट में आता है तो वो बना लेता है आयरन ऑक्साइड, यानी कि वो रस्ट बना लेता है। एंड अंदर जब रस्ट बन जाता है उसके वजह से जो रॉक्स होते हैं, जो बड़े बड़े चट्टान होते हैं, वो धीरे धीरे क्या होने लगते हैं, कमजोर होने लगते हैं अंदर की तरफ से, ठीक है। तो उसका जो स्ट्रक्चर है वो चेंज होने लगता है, वो कमजोर होने लगते हैं, फीके पड़ने लगते हैं। धीरे धीरे उसके वजह से क्या होता है कि वो जो है ब्रेक डाउन करना शुरू हो जाते हैं, यानी कि धीरे धीरे वो टूटना बिखरना शुरू कर देते हैं। और एक समय आता है कि वो पूरा का पूरा टूट के बिखरने लगते हैं। और यही प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं ना वेदरिंग, यानी कि chemical weathering with the help of oxidation. तो क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि ये दो टॉपिक आपको क्लियर हो गया होगा कि केमिकल वेदरिंग क्या होता है और उसके पीछे दो मेन रीजन क्या है, एक था कार्बोनेशन, दूसरा था ऑक्सीडेशन। यही था दोस्तों हमारा आज का टॉपिक। लेकिन इसके अलावा अगर मैं बात बोलूं कि आपने आयरन के वजह से ये रॉक्स को रस्ट खाते हुए देखा है और कमजोर होते हुए देखा है, वेदरिंग होते हुए देखा है, लेकिन आयरन बहुत सारे ऐसे कॉन्स्टिट्यूएंट में प्रेजेंट होते हैं जो कि उसको बनाते हैं। जैसे कि आप देखा होगा एप्पल, आप सेब खाते हो एप्पल, तो एप्पल को भी अगर आप काट के रख दो, यानी कि एप्पल का स्लाइस कट करके उसको थोड़ी देर के लिए छोड़ दो, तो एप्पल भी जो है ना वो हल्का हल्का लाल पड़ने लगता है अंदर की तरफ से, जो उसका पार्ट होता है ना अंदर की तरफ से लाल पड़ने लगता है। क्यों? क्योंकि एप्पल में भी आयरन प्रेजेंट होता है। ऐसे बहुत सारे एग्जांपल्स आपको डे टू डे लाइफ में मिल जाएगा। जैसे कि रेनी सीजन में आपने देखा होगा एप्पल के बारे में, कोई भी लोखंड का आर्टिकल ले लो, उसके आर्टिकल मतलब कोई भी सामान हो गया, जैसे अभी मेरे घर में कुछ लोखंड के स्टैंड्स है तो वो काफी दिनों से मतलब पेंट नहीं मारे हुए, तो उसके ऊपर जंग आना शुरू हो गया। क्यों? क्योंकि यार हवा का कॉन्टैक्ट है, हवा में मॉइस्चर है, पानी है, बारिश है, तो ये धीरे धीरे होने लगता है। तो यही मेन रीजन होता है आयरन ऑक्साइड का, रस्ट का, जिसके वजह से कोई भी चीज टूटने लगती है। और हम बात कर रहे हैं कोई भी चीज की नहीं, हम बात कर रहे हैं रॉक्स की, ठीक है ना, हम बात कर रहे हैं रॉक्स की। यहाँ पे तो मेन हमारा रॉक्स है, यहाँ पे तो रॉक्स के अंदर भी आयरन की वजह से वो धीरे धीरे रस्ट खाता है एंड धीरे धीरे उसमें बहुत सारे चेंजेस आ जाते हैं और वो टूट के बिखरने लगता है। और यही चीज को हम लोग बोलते हैं वेदरिंग, यानी कि ओवरऑल प्रोसेस की अगर मैं बात करूं उसको हम लोग बोलते हैं केमिकल वेदरिंग, ठीक है। क्लियर हो गया दो रीजन आपका केमिकल वेदरिंग किस प्रकार हुआ था, पहला कार्बोनेशन, दूसरा ऑक्सीडेशन। तो बस यही था दोस्तों हमारा आज का lecture video, जिसमें हमने आपको एक्सप्लेन कर दिया कि वेदरिंग का जो दूसरा टाइप है जिसका नाम है केमिकल वेदरिंग, वो एक्जैक्टली क्या होता है और वो किस वजह से होता है, ठीक है। तो बस आज का वीडियो इतना ही था, जल्द लेकर आऊंगा आपके लिए अगला लेक्चर और आखिरी लेक्चर होगा इस चैप्टर का जिसका नाम होगा लेक्चर नंबर फोर। तो लेक्चर नंबर फोर भी जल्द लेकर आऊंगा, जिसमें एक ही टॉपिक वेदरिंग का बचा हुआ है जिसका नाम है दोस्तों बायोलॉजिकल वेदरिंग, यानी कि कुछ बायोलॉजिकल चीजों की वजह से, ठीक है ना, हो सकता है प्लांट्स हो, कुछ छोटे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हो, एनिमल्स हो, तो इनके वजह से भी वेदरिंग ऑफ रॉक्स किस प्रकार होता है, ये सभी चीज हम लोग डिस्कस करेंगे हमारे अगले लेक्चर में, लेक्चर नंबर फोर में। तो बस थोड़ा सा पेशेंस रखो, इंतजार करो, हमारा अगला लेक्चर जल्दी से आ जाएगा। तो बस आज के लिए इतना। ये वीडियो आपको कैसा लगा दोस्तों प्लीज हमें कॉमेंट करके बताइएगा, अपनी राय और सजेशन जरूर से दीजिएगा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है, अच्छा लगा है दोस्तों, तो प्लीज ये वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड शेयर कीजिएगा, जितना हो सके उतना शेयर करो, बाकी लोग को बता दो कि हम कंटिन्यूसली मेहनत करके आपके लिए वीडियोस बना रहे हैं, तो प्लीज ज्यादा से ज्यादा शेयर कर देना दोस्तों। एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना और साथ में एक बेल आइकन होता है उसको प्रेस कर देना, ताकि हम लोग फ्यूचर में कोई भी वीडियोस को अपलोड करेंगे तो आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.